नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का INFOTECH FARMING LEADER चैनल पर। किसान साथियों, आज दिनांक हो चुकी है 18 नवंबर 2022 और दिन हो चुका है शुक्रवार का। समय हुआ है किसान साथियों अभी नौ बज के सैंतीस मिनट। वीडियो आपके पास आएगा 10 बजे के बाद। बात कर लेते हैं किसान साथियों मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी और शाजापुर मंडी की क्या पोजीशन रही किसान साथियों, आज आवक में कितना उतार चढ़ाव देखने को मिला, कल कर, कल मार्केट में क्या पोजीशन रही, आज का माहौल कैसा रहा देखने को मिला मिलेगा। इंदौर शाजापुर मंडी के साथ साथ किसान साथियों 12 मंडियों के आपको नासिक महाराष्ट्र साउथ साइड की जितनी भी मंडियां उन सभी मंडियों के भाव दिए जाएंगे। प्याज भाव और आवक की जानकारी आज की अभी दी जाएगी। सबसे पहले बात करेंगे किसान साथियों शाजापुर मंडी की। शाजापुर मंडी की अगर आवक की बात करूं किसान साथियों तो रिकॉर्ड तोड़ आवक है किसान साथियों। 40 से पैंतालीस हज़ार कट्टे प्याज की आवक है और पाँच हज़ार कट्टे लहसुन की आवक है आज इंदौर शाजापुर मंडी में। आलू बिल्कुल भी नहीं है। बात करें किसान साथियों आज शाजापुर मंडी की। शाजापुर मंडी में किसान साथियों शुरुआती नीलामी के आपको भाव बता देते हैं। लहसुन के किसान साथियों लहसुन अभी तक शुरुआती नीलामी में सत्रह सौ रुपये तक बिक चुकी है। बात करें किसान साथियों प्याज भाव की, तो प्याज की अगर मैं बात करूं किसान साथियों तो प्याज में शुरुआती नीलामी का भी जस्ट नीलामी प्रोग्राम शुरू हुआ है, एक घंटा भी नहीं हुआ है। और बात करें किसान साथियों प्याज के भाव की, आज की तो पचास रुपये से लगा के सौ रुपये तक हमारी गोल्टी हमारी खादू गई है, छाटन खादू, और दो सौ रुपये से लगा के सात सौ रुपये में गोल्टी गई है किसान साथियों। सात सौ रुपये से लगा के आठ सौ रुपये में गोल्टा गया है। आठ सौ से नौ सौ रुपये में हमारा मीडियम प्याज गया है और नौ सौ से एक हज़ार रुपये में हमारा मुक्कल प्याज बिका है। एक हज़ार से ग्यारह सौ रुपये में हमारा एक्स्ट्रा सुपर प्याज गया है और ग्यारह सौ से बारह सौ रुपये के बीच में हमारा एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज बिका है। तो ये है किसान साथियों मार्केट की पोजीशन आज की शाजापुर मंडी की। कल किसान साथियों शाजापुर मंडी किसान साथियों साढ़े बारह सौ रुपये तक पहुंची थी और अभी तक हाल फिलहाल बारह सौ रुपये तक है। यानी कि मंदी में किसान साथियों आर्थिक मंदी भी है और मानसिक मंदी भी है और साथ ही साथ किसान साथियों वास्तविक मंदी भी है। तो ये तीनों मिला के आज मंदी बढ़ा है किसान साथियों। बात करें किसान साथियों इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में कल किसान साथियों नया प्याज जो है वो एक हज़ार से पच्चीस सौ रुपये तक बिका। वैसे वास्तविकता में एक हज़ार से दो हज़ार गया, लेकिन दो हज़ार से लगा के पच्चीस सौ में एक दो लोड बिके किसान साथियों। देसी प्याज की बात करेंगे तो देसी प्याज सौ रुपये प्रति कट्टे से लगाकर सत्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बिका किसान साथियों कल। एक आध लाट इससे ऊपर गया हो तो मेरे को जानकारी उसकी नहीं है। किसान साथियों बात करेंगे आलू की, तो आलू चिप्स पास आलू ये पंद्रह साढ़े पंद्रह रुपये तक बिका है। और कल किसान साथियों एक एटीएल का एक नया लाट आया था, वो किसान साथियों तीन हज़ार तीन सौ रुपये से ऊपर गया, तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये का लगभग किसान साथियों। बात करेंगे लहसुन की, तो लहसुन में कल मंदीवाड़ा देखने को मिला, आज भी मंदीवाड़ा रह सकता है इंदौर मंडी में किसान साथियों। लहसुन रिवर्स हो चुकी है फिर से पुनः, क्योंकि बीच का टाइम था तो बीच के टाइम पे लहसुन में तेज़ी देखने को मिली थी कुछ समय तक, लेकिन वो जैसे ही बीच का टाइम निकल के गया किसान साथियों और अपनी तेज़ी अपने साथ लेके चला गया। जिन भाइयों ने उस टाइम पे लहसुन बेच ली वो फ़ायदे में रहे, जिन भाइयों ने नहीं बेची वो घाटे में गए किसान साथियों। किसान साथियों ये तो हो गई हमारी इंदौर मंडी और शाजापुर मंडी की बात। अब अब आवक की बात करें शाजापुर मंडी के आज की, तो करीबन किसान साथियों दस हज़ार कट्टे आलू के, दस हज़ार कट्टे प्याज के, सॉरी लहसुन के और प्याज की आवक की अगर मैं बात करूँ तो अभी हाल फिलहाल किसान साथियों साठ से पैंसठ हज़ार कट्टे हैं। बारह हज़ार कट्टे नए प्याज के भी किसान साथियों देखने को मिले हैं।
तो ये थे किसान साथियों इंदौर मंडी और शाजापुर मंडी की जानकारी। इनका किसान साथियों इंदौर मंडी का शुरुआती नीलामी के भाव का वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह के बीच में। उसी में आपको शाजापुर मंडी के फाइनल भाव का वीडियो भी दे दिया जाएगा। अभी हम चलेंगे किसान साथियों, अब जितनी भी जानकारी मैं दूंगा ये कल की जानकारी है, तमाम मंडियों की करीबन बारह मंडियों की जानकारी देने वाला हूँ प्याज के भाव की। सबसे पहले हम बात करेंगे संगमनेर मंडी की। संगमनेर मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज दो हज़ार से लगा के सत्ताईस सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। सत्ताईस सौ ग्यारह, जहाँ इकतीस सौ रुपये का रेट था दो दिन पहले, जहाँ आज सत्ताईस सौ पे मार्केट आ चुका है, यानी कि चार सौ रुपये डाउन हो चुका है। सटाना मंडी की बात करेंगे, यहाँ पर अट्ठारह सौ से दो हज़ार रुपये का रेट है एक्सपोर्ट क्वालिटी के प्याज का। सटाना मंडी में पैंतीस सौ रुपये का रेट था, आज पंद्रह सौ रुपये डाउन है किसान साथियों। ठीक है, मालेगांव मूंगसे मंडी की बात करेंगे, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज अट्ठारह सौ से इक्कीस सौ पैंतालीस रुपये है। यहाँ पे किसान साथियों पंद्रह दिन जो पहले का अगर मैं भाव बताऊंगा आपको तो करीबन बत्तीस सौ रुपये था। सोलापुर आवक बता देता हूँ आपको, सोलापुर मंडी की बात करेंगे, कल की आवक थी एक सौ पिचासी गाड़ी की और एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज किसान साथियों सत्ताईस सौ रुपये से लगा के तीन हज़ार रुपये बिका है। सोलापुर मंडी जो है वो मार्केट बनाकर बैठी है अभी, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है। सोलापुर मंडी हाईएस्ट गई थी पैंतीस सौ सैंतीस सौ रुपये और अभी भी तीन हज़ार पर टिकी हुई है, ज़्यादा अंतर देखने को हमें नहीं मिला है। महाराष्ट्र की पुणे मंडी की बात करेंगे, आवक है नब्बे ट्रक की, कल, आज नहीं कल, आज का जो वीडियो आएगा वो आपको साढ़े बारह बजे के लगभग में दे दिया जाएगा सभी नासिक महाराष्ट्र की सभी मंडियों की जानकारी। और एक किसी यूट्यूबर ने बोला था कि कल और परसों महाराष्ट्र की मंडियाँ सभी बंद थी, तो उस, उसको मैं बता देना चाहता हूँ कि एक भी मंडी बंद नहीं थी महाराष्ट्र और नासिक और साउथ की, एक भी। जो जिस समय पे खुलती है और जो जिस दिन खुलती है वो उसी दिन खुली थी। महाराष्ट्र नासिक साइड में हफ्ते में तीन दिन ही मंडियाँ खुलती है, तो तीन दिन ये मंडियाँ खुल रही तो तीन दिन वो मंडियाँ खुल रही, इस टाइप से मंडियाँ खुलती है। अभी जो भाव बता रहा हूँ ये कल मंडियाँ सभी खुली हुई थी। पुणे मंडी की आवक बता देता हूँ आपको, नब्बे ट्रक की एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज दो हज़ार से लगा के इक्कीस सौ रुपये। पुणे मंडी में ज़्यादातर हाईएस्ट भाव गया था बत्तीस सौ रुपये, अभी इक्कीस सौ है, ग्यारह सौ रुपये डाउन हो चुका है इस दस दिन के अंदर अंदर। मुंबई एपीएमसी मार्केट आज का जो रेट है एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज का वो पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये है, ये गया था बत्तीस सौ रुपये तक, इससे ऊपर नहीं गया था मुंबई एपीएमसी मार्केट, बत्तीस सौ रुपये तक गया था, अभी छब्बीस सौ रुपये का रेट है। तमिलनाडु की चेन्नई मंडी की बात करें किसान साथियों, यहाँ पर मीडियम प्याज है सोलह सौ से दो हज़ार रुपये, मुक्कल प्याज है दो हज़ार से चौबीस सौ रुपये, एक्स्ट्रा सुपर प्याज है चौबीस सौ से छब्बीस सौ रुपये। एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है किसान साथियों वो है छब्बीस सौ रुपये से लगा के तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से। तो तमिलनाडु की चेन्नई मंडी बयालीस सौ रुपये तक पहुँच गई थी, अभी है तीन हज़ार, बारह सौ रुपये मार्केट का डाउन हो चुका है। इस दस दिन में, बारह दिन में बारह सौ रुपये डाउन हुआ है तमिलनाडु की चेन्नई मंडी में। देवला की, देवला मंडी की बात करेंगे, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज पंद्रह सौ से लगा के अट्ठारह सौ रुपये। ये उस टाइम पे जब हाईएस्ट रेट था उस टाइम पे भी देवला मंडी ज़्यादा ज़्यादा गई थी अट्ठाईस सौ तीन हज़ार रुपये। कलवण मंडी की बात करें किसान साथियों, कलवण मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज अट्ठारह सौ से बाईस सौ रुपये है। ये मंडी किसान साथियों पैंतीस सौ पे थी, आज बाईस सौ पे है, तो बारह सौ रुपये का डिफरेंस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चांदवाड़ मंडी की बात करेंगे, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज बारह सौ से उन्नीस सौ रुपये। पीपल गांव बसवंत मंडी की बात करेंगे, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज दो हज़ार से लगा के बाईस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका। लासलगांव मंडी की बात करेंगे, यहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज दो हज़ार से लगा के बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका। और पीपल गांव बसवंत मंडी में किसान साथियों दो हज़ार से लगा के बाईस सौ अस्सी रुपये। तो ये थी किसान साथियों इंदौर शाजापुर मंडी और महाराष्ट्र और साउथ की तमाम मंडियों की जानकारी। मिलते हैं किसान साथियों साढ़े बारह बजे इंदौर मंडी और नासिक महाराष्ट्र साइड की तमाम मंडियों के वीडियो को लेकर। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा किसान साथियों? वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और कमेंट कर, जरूर कीजिएगा। सभी अन्नदाताओं से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। किसान भाइयों, आपसे एक ही बात कहूँगा जाते जाते, भाव नहीं बढ़ने का मेन कारण मैं आपको बता देता हूँ। मध्य प्रदेश के अंदर जिन भाइयों ने कभी जीवन में प्याज की खेती नहीं करी, उन्होंने भी इस बार प्याज की खेती करी थी। समझ रहे बात आपको? आप बात समझ रहे हैं मेरी? जिन किसान भाइयों ने प्याज की खेती कभी लाइफ में नहीं करी थी, उन्होंने भी प्याज की खेती इस बार लगाई थी। और जो भाई हमेशा से प्याज की खेती करते आ रहे थे, जिन्होंने पाँच बीघे दस बीघे के लगाते हैं, वो लीज पे ले लेके चालीस चालीस बीघे के प्याज लगाए थे इस साल। क्या करेगा प्याज का भाव, क्या करेगा मुझे बताइए आप। भारत मैं मानता हूँ बहुत बड़ा देश है, लेकिन किसान की जो खेती करने का जो तरीका है वो गलत है। आप एक ही चीज़ के पीछे भागते हो। अभी पिछले साल जिस भाई ने गेहूं किए थे वो फ़ायदे में, और जिन्होंने प्याज किया था ना, वो ये मान के चलें कि तीन साल उसके ख़त्म हो चुके हैं। तो किसान साथियों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। सभी किसान भाइयों का धन्यवाद। जय जवान जय किसान, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।